पे मेनेजर पर पे सलिप वा जी ये परशपन डाउनलोड या Gianni निकालने के तरीके में हुआ बदलाओ अब इस परकार निकाले अपनी पे सलिप वा जी ये पिचपन विथ ओटीपी जी हाँ दोस्तों पे मेनेजर में थोड़ा बदलाओ किया अगर आपके पेमेनेजर पर अपने मॉबाइल नमबर एड किये हुए हैं तो आपके मॉबाइल पर एक OTP मैसेज आएगा उस मैसेज के थूँ ही आप अपनी पेसलीप और जीए पच्पन निकाल सकते हैं ये बदला अभी कुछी दिनों मैं हुआ है साथ ही एक और बदलाव आया था कि अगर आपकी मंथली जो सैलेरी बनेगी वो भी संस्था परदान के मॉबाइल पर OTP आने पर ही बनेगी ये दोस्तों बदलाव मैंने आपको पहले ही बता दिया था अब आज हम बात करेंगे जीए पच्पन और पेसलीप का जो नया तरीका है निकालने का वो किस प्रकार निकालेंगे नमस्कार साथियों मेरा नम है मोतिलाल कनोजी और आप देख रहे हैं रोयल टीचर दोस्तों शुरू करते हैं आज का हमारा वीडियो और बताते हैं आपको जीए पच्पन और पेसलीप आप किस प्रकार निकालेंगे ये जो वीडियो है दोस्तों आप सभी की मांग पर ही है काफी दिनों से मांग सल लई थी कि सब्सक्राइब कर दिया है तो आपका बहुत अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार आए है तो वीडियो को जरूर लाइक और सब्सक्राइब कीजिए पास में आने वाले घंटी के बटन को जरूर दबाए इसे मोशली बेनिफिट आपको ये रहेगा कि आगे आने वाली हर एजुकेशन समदी न्यूस आप तक सबसे पह आग में पेमेनेजर पर सभी की जो सैलेरी बनती है उसकी सैलेरी मन्तवाई स्लीप और ये पसमन आज में आपको डाउनलोड करके दिखाऊंगा विथ नया प्रोसेस जो ओटीपी के साथ है इसके लिए दोस्तों हम जाएंगे गूगल क्रॉम में वहां चाकर टाइप पेमेनेजर तो आपके सामने दोस्तों पेमेनेजर का ये पेज ओपन हो जाएगा इस परकार यहां पे आप अपनी आईडी लिखेंगे आर जे की ठीक है उसके बाद यहां उसका पासवर्ड लिखेंगे यहां पे यह जो कैप्चा आ रहा है वो यहां लिखेंगे कैप्चा उसके बाद यह जो tick mark ddo पे है वो आपको करना है employee पे अगर आपके यह employee का option नहीं आ रहा है तो आपको क्या करना है यहाँ नीचे चलके यहाँ यह देखिए यहाँ जहामें कटसर जा रहा है for ddo और employee login एक बार यहाँ पे click कर देना है एक बार click करने के बाद आपके सामने यह इस तरह का page open हो जाएगा जहाँ आप उपर की detail फिल करने के बाद यहाँ employee पे click करोगे employee का button on होने के बाद यहाँ login बटन पे click कर दोगे तो दोस्तों मैंने detail फिल कर ली है अब मैं आपको login करके दिखा रहा हूं यह देखिए employee पे हमने एक टिक mark कर दिया है अब हम login बटन प generate किस परकार होगा यहाँ नीचे देखे send OTP बटन आ रहा है आप यहाँ पे click कर दीजिए सबसे पहले तो click करने के बाद आपके पास mobile में OTP आएगा वो OTP code यहाँ आपको डालना है मैं आपको डालके दिखा देता हूं और साथ में दोस्तों एक और बात जैसे ही आप OTP send OTP करोगे तो यहाँ पर यह जो close का बटन है वो यहाँ हट जाएगा मैं आपको दिखा देता हूं send OTP करके यह देखे हमने send OTP कर दिया है करने के बाद दोस्तों हमारे सामने यह time भी आ चुका है verify OTP का option आ गया जो OTP code आपके सामने आए हैं आपके mobile में वो OTP code आपको यहाँ डालने हैं डालने के बाद आप verify OTP करोगे मैं करके दिखा देता हूं आपको उसके बाद दोस्तों हो सकता है आपके पास यह चैंज password के लिए एक page खुल जाए तो घबराना नहीं है यहाँ पे आपको और हो सकता है न भी खुले क्यों कि काफी दिन के बाद जब हम पे मेने लिए उसके बाद ये जो capture नजर आ रहा है वो यहाँ डाल कर उसको submit कर दीजिए अगर ये page आपके नहीं खुलता है और डारेक्टी पे मेने जे खुल जाता है तो भी कोई बात नहीं है अगर ये खुलता है तो इस process आपके आप कर लिजिए पासवर्ड डालने के समय दोस् अक्सर होगा आपका बड़ी candidates में होना चाहिए पासवर्ड मस्ट है oldadint one कोई संख्या होनी चाहिए पासवर्ड मस्ट है alternative one special character special character बोलते है star has at the rate इनको अगर आपका नाम मैं आपको एक suggestion के रूप में बता रहा हूँ किस परकार करना है जैसे आपका नाम है रवी ठीक है तो आप अपना ये R बड़ा ले सकते है R बड़ा capital में फिर ये R छोटा आ जाएगा उसके बाद आपको one digit भी लेना है तो साथ में 0 से 9 तक कोई भी अंक ले लिया जैसे 8 ले लिया है उसके बाद special character लेना है तो आप कोई भी special character ले सकते है जैसे add the rate फिर आप अपने पीछे नमबर भी डाल सकते हैं जैसे आपके mobile number है double 7 तो double 7 डाल दीजिए या अगर आप नहीं डालना चाते तो जैसा ये save हो रहा है वैसा save कर लीजिए उसके बाद दोस्तों आप दुबारा redirectly log out हो जाओगे तो दुबारा login करके otp डालकर login हो लीजिए अब उसके बाद आपके सामने इस तरह का pay manager का page open हो जाता है जो मैं आपको करके दिखा देता हूँ तो ये देखे हमारा pay manager खुल चुका है अब हमें यहां से pay slip डाउनलोड करनी है और जीए पस्पन डाउनलोड करना है तो यहां पर क्या करेंगे हम employee corner बे जाएंगे ठीक है अगर आप mobile से कर रहे हैं तो इस employee corner को हलके से दबा कर रखिए यह सारे option आपके सामने show हो जाएंगे अगर आप mobile से नहीं computer से कर रहे हैं तो जैसे ही करसल ले जाएंगे तो आपके सामने on हो जाएगा अब आपको जीए पस्पन निकालना तो क्या करेंगे कि इंप्लोई कॉर्णर पे नीचे देखिए employee report ठीक है employee report के सामने आ रहा है pay slip and GA पस्पन तो यहां से आप pay slip और GA पस्पन डाउनलोड कर सकते हैं वो भी किस प्रकार करना है तो पहले आप चलते हैं pay slip के उपर pay slip के क्लिक करेंगे तो हमारे से यहां पे देख लेजिए month पूछा जाएगा year पूछा जाएगा financial year पूछा जाएगा उसके बाद submit बटन आ रहा है यहां पे क्लिक करके हम अपनी pay slip निकाल सकते हैं अब बात करते हैं GA पस्पन की तो उसके लिए भी हम जाएंगे employee corner में employee corner में जाकर employee report में employee report में जाकर यहां पे देखे GA 55 employee detail खोलेंगे खोलने के बाद यहां से हमें आ रहा है select year तो हम यहां पे year select कर लेंगे कौन से year का मैं चाहिए जैसे 19-20 का चाहिए तो 19-20 select कर लेते हैं उसके बाद employee name आ रहा है आपको किस परकार चाहिए estimated चाहिए या non-estimate चाहिए जो भी है वो आप टिक मार कीजिए और नीचे PDF format में आप इसको ले सकते हैं तो दोस्तों यह है बदलाव का तरीका जिसे हम GA 55 और pay slip निकाल सकते हैं इसके साथ अगर आपको LPC चाहिए या लास्ट पे सर्टिफिकेट चाहिए तो भी आप यहां से देखे लास्ट पे सर्टिफिकेट उसके साथ पर्सनल डिटेल पे सलिप पे सलिप मन्थवाइज GA 55 यह सारी डिटेल आपको मिलेगी employee corner में यानि employee डिटेल में साथ है आपको medical TA bill चाहिए तो यहां से आप medical और TA bill बना सकते हैं bill forward का option भी यहीं पे आएगा employee डिटेल है तो आपकी पूरी डिटेल यहां से आपको मिल जाएगी ठीक है साथियो इस पर कर दोस्तों मैंने जो तरीका आपको बताया है उस तरीका को अगर आप फॉलो करते हैं तो आप अपनी पेसलीप जीए पच्पन मंथवाइज है जीए पच्पन जो सालाना है और पेसलीप मंथवाइज है वो आसानी से डाउनलोड कर पाएंगे धन्यवाद साथियों वीडियो को जरूर लाइक शियर और सस्क्राइब कीजिए पास में आने वाले घंटी के बटन को जरूर दबाएं